सफेध हंस बहुते अद्भुत दिखेला देकरे खातीर आपके बहुत सारा छोट चौकोन कागज लगी पहले 10 बाई 10 सेंटिमेटर के एक चौकोन लेके बीच में मोड़ ले और उके कटर से काट ले ताकि दूगो रेक्टेंगल बन सके अब एगो रेक्टेंगल या चतलुबुज अपने के हंस का एगो हिस्सा बनाएके लगी पहले अब एगो रेक्टेंगल के आधा मोड़ ले उकर बाद एक चौथाई में मोड़ ले एक चौथाई में मोड़ लेके बाद is खोलके दुनों हिस्षा के बीच में मोड़ के दूगो त्रीकोर्ड बना लें ताकि यह एगो तीर के जैसन लगें अब एक इस उल्टा पलटके आपन पल्टलबहल हिस्षा के दूगो त्रीकोर्ड में मोड़ लें आप लोग देख सेके नहीं जा कि वह में एगो छोट पॉकिट वनल भी लावे अभी दूनों मोडल भी छोट त्रीकोन का हिस्सा वो पॉकिट में मोड के डाल ले आप लोग देख सेके नहीं जा कि हम लोग के तरह करते ही जा यह अपने हंस का एक हिस्सा बने में मदद करेला अईसन कहले के बाद वापस आधा में मोड ले अभी आपन हंस का एको पूरा यूनिट हले इमें आप लोग दूगो पॉकिट देख सके निजा और दूगो चोच देख सके निजा आपके लगभग अईसन चार सो से पान सो यूनिट बनाए के पड़ी अईसन कहले के बाद एको यूनिट के पॉकिट में दूशर का यूनिट का चोच या नोख डाल देख सके निजा के तरे अईसन करज जाएं और भहुत सरा लगए लेके बाद पहला हिस्सा और आखरी हिस्सा एक दूरसे से जोड़ लें ताकि यह गो गोलाकार का आकार ले सके यह अपन हंस का नीचे का गोलाकार होगे लिए एही तरे अपने हंस का मुँ बनाए खातिर आप लोग तरीकोंट जोड़त जाएं आप लोग एके मोड के अईसन आकार भी दे सके निजा एकरे नोख पे आप लोग काला कलर का मुँ बना सके निजा अहिसन कईले के बाद आप लोग हंस का सरीर भी बना सके नहीं जा आप लोग छोट छोट रंग भी रंगा कलर ले लेके एकर सरीर बना सके नहीं जा आप लोग देख सके नहीं जा इक कैसन दीके लाए या पूरा आप लोग अनके सोच पर होए कि आप लोग कितना सुंदर लेकर बना सके नहीं जाए दीरे दीरे हन्स आपन आकार ले जाएला अहिसन पूरा भईले के बाद आप लोग हंस का गर्दन और मु lyrics लेकर आगे लगा ले आप लोग देख सकेने जाए कितना सुन्दर दिखे ला ये बनाये खातीर आपके एक से दू घंटा लगी लेकिन ये बनले के बाद बहुते ऑदभुत लगे ला आप लोग एकार जोड़ी बनाके आमने सामने रख भी संकेने जाए बहुते अच्छा शोग पीस लगेला